देखिए, हमारे देश की जो धरती है ना, वो अब जो आप, अगर आप बात करें उसका जो भी ब्यौरा है वो अब ऑनलाइन हो चुका है। मतलब हर जगह का, ऐसा कोई जगह नहीं है जिसका जो है ऑनलाइन अब नहीं हुआ है। मतलब आज के समय में ज़्यादातर कार्य ऑनलाइन के माध्यम से किए जाते हैं और आगे चल के आप समझ सकते हैं कि आप अपना अगर अभी वर्तमान में है, दस साल पहले का सोचिए, ठीक है, क्या करते थे, तो अभी यही सोचना है कि आपको दस साल बाद क्या करना है, दस साल बाद क्या स्थिति होने वाला है। और हम आपको ज़मीन संबंधित जो बात है वो बता रहे हैं कि देखिए ज़मीन जो है ऑनलाइन होता जा रहा है और हो गया है, लगभग होता क्या जा रहा है, हो गया है। और इसका फ़ायदा है बहुत है कि घर बैठे आप अपना काम कर सकते हैं, रसीद काट सकते हैं या जो भी आप देख सकते हैं, आपके साथ कोई फ्रॉड कर रहा है, आपका जो भी मतलब अगर एक चीज़ क्या होता है कि जब भी आजकल क्या होता है, ज़मीन अगर मान लेते हैं आपका कोई फ्रॉड करके अपने नाम करवा रहा है तो वो भी पता चल जाएगा आपको देखने के बाद कि जब तक आप उसका रसीद कटा रहे हैं शो करेगा पूरा डिटेल्स, ठीक है। तो ऑनलाइन जो है एक तरह से अब एक हर चीज़ होता जा रहा है, ठीक है। तो आपका 10 साल पहले का सोचिए और 10 साल बाद क्या होगा उसको सोच के देखिए। तो ऑनलाइन जो है, जो ज़मीन है आपका, आप कहीं भी रहेंगे अपना विवरण जो है देख पाएंगे, कहीं भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है पूरा अगर देश की बात करें तो हर राज्य का जो ज़मीन है उसका सारा इन्फॉर्मेशन जो है ऑनलाइन कर दिया गया। मतलब कोई ऐसा राज्य नहीं है जिसका लगभग नहीं किया गया है। सा बहुत सारे का जो है मतलब ऑनलाइन कर दिया गया, उसका सब कुछ जो है नक्शा हो गया, उसका जमाबंदी हो गया, उसका रसीद आप जो ऑनलाइन काट सकते हैं, खतियान देख सकते हैं, ठीक है, रजिस्ट्री देख सकते हैं, सब कुछ मतलब ये लगभग राज्य का जो हो गया और बेहतर तरीके से वर्क भी कर रहा है इस पे, ठीक है। तो आज जो हम आपको इसमें अगर बताएंगे कि आप जो है अपना ज़मीन कोई भी जानकारी घर बैठे पूरा देश का कैसे निकाल सकते हैं, और इसमें आप भू नक्शा देखना चाहें, जमाबंदी भू देखना चाहें, जमाबंदी भू लेख, मतलब पूरा पूरा अगर भारत की बात करें तो पूरा भारत की ज़मीन को आप किस तरीके से निकाल सकते हैं, क्या तरीका है, सारा बात जो आपको बताएंगे, क्या प्रोसेस है। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं और कुछ पॉइंट को। आगे जो कुछ पॉइंट है उसमें अगर बात करें कि पहले किसी भी राज्य के लोग के लिए सबसे बड़ी यही समस्या होती थी कि उसको ज़मीन, मतलब पहले क्या होता था, दस साल पहले है ना, जो देखे होंगे, जो उस चीज़ को याद किए होंगे, जो फेस किए होंगे, उनसे एक बार मिलिए कि दस साल पहले क्या हुआ। तो दस साल पहले जो ज़मीन का कुछ भी अगर समस्या था तो उसका जो इंफॉर्मेशन निकालने के लिए दफ्तर का चक्कर काटना पड़ता था, कोई भी फिर भी अच्छे से पता नहीं चल पाता था। कोई जमाबंदी किसके नाम से है, किसके नाम से रजिस्ट्री हुआ, उसका इंफॉर्मेशन हो, रसीद जो है उसका किसके नाम से कट रहा है कोई ज़मीन का, उसका इंफॉर्मेशन हो, या खतियान का हो, ये अब निकालना। अब हम किसी और का भी देख सकते हैं, अपना भी देख सकते हैं, और किसी के साथ अगर थोड़ा मतलब त्रुटि हो गया वो सारा कुछ जो भी है देख सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको जो है उस दफ्तर का चक्कर लगाना पड़े, मतलब ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इतना बेहतर हो रहा है, ठीक है। और हर फील्ड में आप ऐसा नहीं देखिए, हर फील्ड में ये उतना बेहतर हो रहा है।
आज जो है बच्चे घर मतलब इंटरव्यू दे रहे हैं घर से, ऑनलाइन जो है एग्जाम दे रहे हैं, तो सब कुछ ये जो है धीरे धीरे ऑनलाइन होता जा रहा है। तो आप यही सोचिए कि अभी जो वर्तमान है और उसका दस साल बाद क्या होने वाला है, ठीक है। तो और कुछ जो है बेहतर जरूर होगा दस साल बाद, नहीं तो लेकिन अब ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको बस जो है कुछ स्टेप और जो है आप आसानी से भूमि से जुड़ी तमाम जानकारी हासिल कर पाएंगे। आप भले ही देश के किसी भी राज्य में क्यों ना हो, ठीक है। हम आपको बताएंगे कि आपको ज़मीन की जानकारी हासिल करने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है, क्या-क्या करना पड़ेगा। मतलब आप किसी भी राज्य के हो, कहीं भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। पूरा देश का जो है ज़मीन का जानकारी आप कैसे निकालेंगे वो हम बताते हैं। तो ज़मीन का जो जानकारी सबसे पहले क्या-क्या होता है, देखिए ज़मीन जो भी है, जो भी है लैंड है, तो इस लैंड का सबसे पहले नक्शा भी होता नहीं, न जिसको हम लोग एक तरह से नक्शा है, उसके साथ ज़मीन किसका है। तो अगर मान लेते हैं इसकी किसी का राइट है तो जमाबंदी, ठीक है। उसके बाद होता है कि इसका खतियान किसके नाम पे है। अब ऐसा नहीं है जिसके नाम पे खतियान हो उसी का नाम जमाबंदी हो, खतियान वाला अगर जमीन बेच दिया होगा तो जमाबंदी दूसरे के नाम पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये जानकारी हो गया, फिर इसका रसीद का जानकारी हो गया। तो ये सारा जो इन्फॉर्मेशन है ना, मतलब पूरा जो आप देख रहे हैं ना, पूरा मैप का हर जगह का आपको निकालना है, कैसे निकालना है तो उसको समझते हैं, ठीक है। तो यानी ये सारा जो आप देख रहे हैं ना, ये सारा इन्फॉर्मेशन आपको निकालने के लिए हम बताएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि कैसे करना है। देखिए ये जो अभी है ना, ये उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश के लिए जो पोर्टल बना हुआ है वो U P Bhulekh G O V dot in है। मतलब अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो आप इस साइट पे जाएंगे, इसको ओपन करेंगे, अपना ज़मीन का सारा इन्फॉर्मेशन देख पाएंगे। इससे सब कुछ कुछ लिंक है, जाइएगा, सब कुछ इससे रिलेटेड जितना भी तमाम चीज़ें वो आप निकाल सकते हैं। आंध्र प्रदेश से अगर है तो यहाँ पे जो है मी भूमि करके है, A P dot G O V dot in है, इस पे जाके आपको ओपन करना पड़ेगा। झारखंड से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो ये जो है झार भूमि dot N I C dot in है। और मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो ये land records M P G O V dot in है, आप उसमें जा सकते हैं। असम से अगर बिलोंग करते हैं तो ऑनलाइन जो है वो नीड यहाँ पे, यहाँ पे ऑनलाइन नीड डिस्ट्रिक्ट है और ये जो है यहाँ पे पूरा देख रहे हैं। बिहार जो है बिहार भूमि है, dot Bihar G O V dot है और इससे सारा कुछ लिंक है, मतलब सब कुछ जमाबंदी जमीन का जो है एक तरह से रजिस्ट्री, उसके बाद जमीन का रसीद काटना, सब कुछ लिंक है। मतलब इससे जाके जो है इस पोर्टल के माध्यम से सब कुछ कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ का है, ठीक है, ये देख सकते हैं, B H U I Y A N C G dot N I C dot in है, ठीक है। गुजरात का है, A N Y R O R dot Gujarat G O V dot in है। अच्छा, इसका देखिए Jamabandi dot N I C dot in Haryana का बहुत बेहतर है, मतलब इसका साइट का नाम ही दे दिया Jamabandi dot N I C dot in, तो बेहतर नाम है एक तरह से, ठीक है। हिमाचल प्रदेश जो है I R C H P dot N I C dot in, ठीक है।
और कर्नाटक का भी देखें, यहाँ पे land records Karnataka G O V dot in सबका एक अपना पोर्टल बना हुआ। महाराष्ट्र का जो है, मतलब अब महाराष्ट्र में अगर आप जाइए, मुंबई में ज़मीन खरीदने के लिए सोच रहे हैं तो आपको सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगा। आप ज़मीन का सारा इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं यहाँ पे जाके कि ज़मीन किसके नाम पे है, वर्तमान मालिक कौन है, रसीद कौन कटा रहा है, तो सारा बात जो है आप महाराष्ट्र में अगर कुछ खरीदने जा रहे हैं तो वहाँ देख सकते हैं। जैसे यहाँ बंगाल है, भूमि है, तो अगर बंगाल में कुछ भी आप खरीदने का सोच रहे हैं, ज़मीन हो या जो भी हो, उससे जुड़ी चीज़, और आपको मतलब क्या होता है कि पता नहीं है कि सही आदमी के पास से खरीद रहे हैं कि नहीं कर रहे, तो आप जो है पहले ऑनलाइन रिकॉर्ड देख लीजिए, ठीक है। ऑनलाइन रिकॉर्ड से बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगा। उसके बाद आप चाहें तो ऑफलाइन चाहें तो ऑफलाइन रिकॉर्ड भी वेरीफाई कर सकते हैं। दोनों लगभग मतलब सब कुछ आपको सही लगा तो फिर सब कोई दिक्कत नहीं है फ्रॉड होने में, ठीक है। तो यही चीज़ होता है कि मतलब ज़मीन का इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कौन लिख रहा है, कौन बेच रहा है, और आप खरीदने चले गए, ठीक है, तो ये सब के साथ फ्रॉड हो जाता है। फिर होने का चांस है, ऐसा नहीं बोलेंगे कि हो ही जाता है, ये होने का चांस है, हुआ हो तो हुआ भी है। दिल्ली की बात करें, दिल्ली में अगर आप संपत्ति खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, जमीन खरीदना चाहते हैं, तो यहाँ पे है D L R C Delhi G O V D T dot N I C dot in. इस पे जाइएगा, जमीन का पूरा इन्फॉर्मेशन पहले निकाल लीजिए कि जमीन किस का असली मालिक कौन है, जमीन का जो असली मालिक है वही जमीन लिख रहा है, क्या उसका वंशज है या उसका कोई कोई नहीं लग रहा है, जो भी क्या यहाँ पे रीजन है, किस तरीके से जमीन लिखाया जा रहा है, कौन वर्तमान मालिक है, कौन उसका रसीद कटा रहा है, तो कौन उसका लगान पे, सारा बात सारा इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से जाके निकाल सकते हैं। तो ये सारा जितना भी आप देख रहे हैं ये ए टू जेड, इसके अलावा भी अगर आप किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप कमेंट करके हमको पूछिएगा, हम उसका जो है आपको बता देंगे यूआरएल की किस यूआरएल पे जाना है और जो आपको इन्फॉर्मेशन निकालना है। ये सारा यूआरएल हम आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे, ताकि उससे आपको जो है हेल्प मिलेगा, आप उस लिंक पे जाके जो अपना इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। तो ये जो है मतलब समझ लीजिए कि बहुत हद तक हम आपको बता दिए कि ये सारा जो है ज़मीन का इन्फॉर्मेशन अब ऑनलाइन हो गया। और ऑनलाइन जो है होने से अगर आपका ज़मीन ऑनलाइन नहीं है तो आप अपने ज़मीन को ऑनलाइन ज़रूर करवाइए। हम आपको बता देते हैं कि ऑनलाइन होने के बाद आप समझ लीजिए कि वो आपका एक ऐसा हो गया प्लेटफॉर्म तो कहीं से आप उसको ऑपरेट कर सकते हैं, कहीं तरह का कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे फ्यूचर में एक दिन ऐसा आएगा कि हर चीज़ ऑनलाइन हो जाएगा। तो जिनका ऑनलाइन नहीं है वो ज़रूर ऑनलाइन जो है करवा लें, यही एक बेस्ट तरीका है। अगर आप लोगों का भी ज़मीन संबंधित कोई भी समस्या है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार दें चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।